नमस्कार वोड इंडिया में आपका स्वागत है मेरा नाम अभिनाश है हालिया एक रिपोर्ट के अनुसार विराट कोहली और रोहित शर्मा के बीच रिष्टे ठीक हुए है आपसी मनमुटाव को खत्म कर दोनों ही खलाडी अब एक दिवस्रे की सम्मान कर रहे हैं कोहली और विराट के बीच अच्छे संबंध को बनाने में हेट कोच रवी शास्त्री का बड़ा हाथ रहा है उन्होंने एक टेबल पर दोनों को बुलाया था फिर बाते हुई दोनों तरफ से बाते रखी गई साथी बायो बबल में एक साथ रहने से भी कोहली और रोहित शर्मा के बीच रिश्टे ठीक हुए कड़वाहटे दूर हो गई ऐसी रिपोर्टस आई है और अगर ये सच है तो जो पहले अफ़वा उड़ी थी ये रोहित शर्मा और कोहली के बीच मनमुटाव है वो कही न कहीं अब सच सावित हो गया है पर अच्छी बात ये है कि भारत के दुनों खिलाडियों के बीच रिश्टे अब पहले से बहतर है और ये भारत के फैंस के लिए अच्छी ख़वर है साथी भारते किरकेट के लिए भी अब टाइमस ओफ इंडिया के एक रिपोर्ट के मताबिक विराट कोहली और रोहित शर्मा अपने मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक टेबल पर बैठे थे और इस दौरान बाहर की सभी चीजों पर विचार किया गया दोनों के बीच वैचारिक मतभेद को मिटाने का श्रे रविशासरी को जाना चाहिए जिन्होंने इसके लिए पहल की और दोनों के बीच के मतभेद को मिटाने का प्रयास किया गया कोरोना महमारी के वज़े से खिलाडियों को बायो बबल में रहना पड़ रहा है जिसकी वज़े से उन पर मांसिक दवाव तो पड़ा है लेकिन इस दोरान खिलाडियों को आपसी संबंध मजबूत करने का शांदार मौका भी मिला इस बाई बबल की वज़े से रोहित शर्मा और विराज के संबंध अच्छ हुए और उनका पड़नाम काफी सुख़द मिला है टैम्स ओफ इंडिया के एक सुत्र के हवाले से लिखा गया है दो बड़े देशों के खिलाब से लिख जितना टीम इंडिया के लिए बड़ी उपलब्धी रही साथरी ड्रेसिंग रूम के लिए भी ये बड़ी बढ़त रही सुत्र के मुताबिक पिछले कुछ हफते में टीम इंडिया के खिलाडियों के आपसी संबंद और भी ज़्यादा मजबूत हुए है और वो अब अपने खेल, टीम, जिम्मेदारी और आने वाली सिरीज के लिए पहले से कहीं अधिक तयार नजर आ रहे हैं ये खिलाड़ी अब पहले के मुकाबले कहीं ज्यादा समझ रहे हैं कि टीम को तभी फायदा होगा जब उनका दरिश्टी कौन एक जैसा होगा पिछले चार महनों में ये टीम की सबसे बड़ी उपलब दी रही है आपको बता दे रोहित शर्मा और विराट कोहली के बीच आपसी लड़ाई एजबस्टन में खेले गए इंगलेंड और भारत के बीच मुकाबले के बाद शुरू हुई थी उस मुकाबले में गेंदबाजों की खोब पिटाए हुई थी जिसके बाद रोहित और कोहली के मत उस वक्त अलग थे फिर सेमी फाइनल में हम लोग हारे और तलखिया फिर ज़्यादा बढ़ गई थी इस खबर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही वण इंडिया के साथ